राज चंदानगर या खुद्पुरा रेलवे स्टेशन के पास में एक दुखबुरे एक्सिएंट हुआ है जिसमें फायर एक्सिएंट था दो लोग की डेथ हो गई मोहनलाल और उशा भाई और एक लड़की शूरती जो जेरे हिलाज है दोनों की जैसे ही डेथ हुई है इमेडियेट आज सुबा हमने इंस्पेक्टर रेन बजार आर डियो हैदरबाद तैसिलदार सार्मिनार ये लोग के साथ में सबसे पहले घर का पंचनामा भी कराया और यहां आकर बाडिस का पंचनामा के अलावा जो जो फार्माल्टी से कंप्लिट कराके भी पोस्माटम कराके बाडिस हवाले कर रहे हैं चूर्ती जो जेरे इलाज यशुदा हास्पिटल में है उसके इलाज के लिए जो भी बहतर हो सकता उसकी पूरी-पूरी मदद करने की भी कोशिश कर रहे हैं हम गवर्नमेंट आफ तैलंगाना से रिक्वेस्ट करना चाहते हैं यह जो हादिसा है एक गरीब फैमली घर में गैस के सेलेंडर की लीकेज की तरफ से उसके आग लगे चूंकि दिवाली का मौखा था थोड़े से दिवाली के फिस्टिवल के इसाफ से क्रैकर्स लाए थे खुछ चोड़ने के लिए वो क्रैकर्स भी जले बर्निंग से ज्यादा सफूकेशन की तरफ से जो भी स्मोक निकलता है और पूरा लंग्स में जाने की तरफ से दोकी डेत हुई है शुरती के भी लंक्स में ज्यादा इसमुख जाने की दरब से उसको किलियर करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं ये शुदा हास्पिटल के अंदर मैं हुकुमत आफ तेलंगाना से ये अपील करना चाहता हूँ कि कम से कम एक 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 जो मरने वाले है उन लोगों को पांच पांच लाग रुपे आप कम पंद मौहाइजे के तौर पे देना चाहिए एक्स ग्रेशिया में और जो बच्ची शूरती जेरे इलाजे उसको भी पा चाहता हूँ हमारी पार्टी के जानिब से हम भी रिप्रेजेंटेशन करेंगे और उनलों के लिए जो भी भरपूर मदद हो सकती करेंगे क्योंकि एक ऐसा दुखवरा वाखिया है जिसके अंदर हम इसका कोई बदल नहीं दे सकते सिर्फ इनकी फैमली मेंबर्स के साथ में हम बराबर शरीक हैं उनके दुख में हम शामिल है बहुत बहुत शुक्रिया अब गौर्नमेंट से मिलने का नहीं रहता जब इंसिडेंट होता है इमीडियेटली मैं खुद बहस्यते इलेक्टेड मेंबर वहां पहुँचा हूं और वहां पहुँच के गौर्नमेंट मिशिनरी को रिक्वेस्ट किया हूं आरडियो आने का मतलब यह होता कि आन बिहाफ आप गौर्नमेंट आरडियो साब आके जो भी फार्माल्टी को हम रिलीज कराके पहुचाएंगे ताके उनलों के जो भी लास्ट फार्माल्टी होती वह उनलों कम्प्लीट कर सकते हैं अकॉर्डिंटि उनके कस्टम्स के साथ हैं क्रिस्सट कर सकते हैं झाल झाल